आज की रेसिपी बहुत ही सिंपल है, लेकिन सिंपल के साथ साथ खाने में तो मज़ा आता ही है और बनाने में भी मज़ा आता है इस रेसिपी को। तो क्या करना है, उसके लिए तीन पीस मूली लेना है और मूली को कद्दूकस कर लेना है। बारीक वाला से नहीं करें, मोटा वाला जो आता है मोटा वाला से करें। मोटा वाला से क्या होता है कि लच्छा अच्छे से निकलता है। तो अब इसे क्या करना है, एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है, कोई भी बड़ा बर्तन में ले सकते हो। इसमें बहुत मसाले और कुछ सब्जियाँ नहीं डलती है। तो सबसे पहले डाल देंगे धनिया पत्ती, टमाटर और हरी मिर्ची। तीखा यदि आप ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा डाल दें, कम खाते हैं तो थोड़ा सा कम भी डाल सकते हैं, क्योंकि तीखा से अच्छा टेस्ट आता है। तो अब बाइंडिंग के लिए हमें क्या डालना है, चावल का आटा। तो चा तीन पीस मीडियम साइज़ का मैं मूली ली थी, क्वांटिटी तो आपको देख के ही समझ में आ रहा होगा। उसमें पौना कप, एक कप से थोड़ा सा कम चावल का आटा। तो मूली है ना, तो मूली में पानी रहता है बहुत ज़्यादा, तो क्या करना है, हाथ से इस तरह से मसल मसल के मिक्स करना है, पानी नहीं डालना है। यदि पानी डालेंगे तो बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा। अब लगातार मीन्स मुश्किल से मुश्किल दो या तीन मिनट तक इस तरह से मिक्स करना है, लेकिन प्रेशर से। तो देखिए मिक्स हो गया है। मिक्स होने के बाद थोड़ा थोड़ा ये गीला हो गया है। तो जब ये पूरा अच्छे से मिक्स हो जाएगा ना, तब इसमें हम नमक डालेंगे, क्योंकि नमक डालने से और गीला होगा। तो नमक थोड़ा सा ही डालेंगे, क्योंकि मूली में नमक कम डलता है। यदि कम हो जाए ना तो आप एक पीस बना के देख लें, टेस्ट कर लें, यदि कम लगे तो थोड़ा सा और डाल सकते हैं। साथ में ही जीरा धनिया पाउडर डालेंगे। नॉर्मल जो सब्ज़ी का मसाला होता है वही डालना है। यदि आपके पास है सब्ज़ी का मसाला वो आसानी से आप डाल सकते हो इसमें। तो देखिए अब मिक्स कर रहे हैं अच्छी तरह से हाथ से, हमने पानी बिल्कुल भी नहीं डाला है। अब अच्छे से मिक्स हो गया। मिक्स होने के बाद क्या करना है, एक बार चेक कर लें इस तरह हाथ में लेके गोल गोल बन रहा है कि नहीं। तो बस इसी तरह से गोल बनाना है। उसके बाद क्या करना है, अब इस नाश्ते को बनाना किस तरह से है। आज इस नाश्ते को हम कम तेल में बनाएंगे, पैन फ्राई करेंगे या फिर तवा फ्राई, जैसे भी आप बोल सकते हो। तो हल्का सा तेल लगाएंगे तवा में और लोई को रख देंगे और हाथ से इस तरह से हल्का हल्का प्रेस कर देंगे। पतला, जितना पतला आप करना चाहते हैं उतना पतला हो जाएगा। अब एकदम ऐसा सोचेंगे कि रोटी की तरह हो जाए तो रोटी की तरह नहीं होगा, रोटी से थोड़ा सा मोटा ही रहेगा। तो अब जब एक साइड हल्का सा सिक जाएगा ना तो ऊपर तेल डाल देंगे। तो हल्का हल्का तेल मैं डाल रही हूँ ना, तो चम्मच से ना डाल के स्पैचुला से इस तरह से डाल दे रही हूँ। अब इस तरह से पलट लेना है। तो आप देख सकते हैं एकदम पतला दिख रहा है और सॉफ्ट भी दिख रहा है और हल्का हल्का फिर इस तरह से प्रेस करेंगे। तो आप जितना पतला बनाना चाहते हैं तो ठोक पीट के पतला आसानी से कर सकते हैं। थोड़ी सी पिटाई करनी पड़ती है, देहाती भाषा में बोलोगे तो। और जब पूरे अच्छे से सेट हो जाएगा उसके बाद क्या करना है, मीन्स गैस का फ्लेम हल्का सा मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम में इसे सेकेंगे तो अच्छे से एकदम क्रिस्पी होने तक सिकेगा। और एक बात का और ध्यान रखना है, इस नाश्ते को आप गरम-गरम खाएंगे तो गज़ब का टेस्ट आता है, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। और आप कोई भी अचार ले सकते हैं, मिर्ची का भी अचार, आम का अचार या फिर केचप, किसी के साथ भी। तो देखिए हल्का हल्का स्पॉट्स आ गया है, ब्राउन कलर का हो गया है। तो अब इसे निकाल लेते हैं और बाकी का भी सेम ऐसे ही बना के रेडी कर लेंगे। तो मूली का चटपटा सा नाश्ता बन के रेडी हो गया है, पतला पतला बना है। अभी मैं एक पीस ही बनाई हूँ और बाद में बनाऊँगी। आप इस तरह से भी फोल्ड करके देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।